नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 17 अगस्त 2022। देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमारे पास में आज जो इश्यूज़ हैं, एक तो ये कि किस तरीके से हमें एक bail act की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में जो बातें कही जाती हैं उनको लेटर एंड स्पिरिट में इम्प्लीमेंट होते हुए देखा नहीं जा रहा है। दूसरा, हम जानेंगे कि Power Sector में जो क्राइसिस है उसकी कितना डीप सिचुएशन है, वो थोड़ा सा हम डिटेल देखेंगे। और लास्ट में एक पॉइंट बचेगा, वो है कि हम्बनतोता पोर्ट पे श्रीलंका ने अल्टीमेटली अलाउ कर दिया है चाइनीज़ शिप को आने के लिए, तो उसके पीछे अब इंडिया को क्या करना चाहिए। तो कुल मिलाकर के तीन इश्यूज़ हैं, देखते हैं इनको। फर्स्ट आर्टिकल है presumed guilty, criminal justice system से रिलेटेड ये आर्टिकल है। उपमा गौ-, गौतम जी के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। देखो, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में तीन, अ, एंटिटीज़ मिलकर के इस सिस्टम को बनाती हैं। फर्स्ट पुलिस, फिर Judiciary और फिर होती है जेल। ठीक है, पुलिस का काम है अरेस्ट करना, इन्वेस्टिगेट करना, Judiciary का काम है एडजुडिकेट करना, सही गलत का पता लगाना, और जेल का नाम है, जेल का काम हो गया रिफॉर्मेशन लेकर के आना, कोई भी क्रिमिनल है उसमें। तो कुल मिलाकर के हम ये चलते हैं, हमारे यहाँ पर एक कार्डिनल रूल है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में, हम ये मान के चलते हैं कि इनोसेंट है सब लोग, फिर उसके हिसाब से हम आगे ट्रायल को कंडक्ट करते हैं। ये भी कहा जाता है कि भाई किसी भी निर्दोष को सज़ा नहीं होनी चाहिए, चाहे दोषी छूट जाए। तो इस आइडिया पे हम चलते हैं। तो पॉइंट ये है कि इसका मतलब हमारे यहाँ पर अरेस्ट भी कम होने चाहिए। जब इनोसेंट ही आप मान रहे हो, पहले निर्दोषी ही मान रहे हो, तो उस केस में आपको अरेस्ट कम करने चाहिए। But prison statistics of India 2020 report क्या कहती है? बोला 76 प्रिजनर्स जो जेल में है अभी, 76% उनमें से अंडर ट्रायल्स हैं। इसका मतलब उनका कोई भी कन्विक्शन नहीं हुआ है, कुछ भी क्लियर नहीं है कि उन्होंने क्राइम किया है कि नहीं, बस इतना सही है कि भाई उनको उठाया और जेल में टिका दिया। तो ऐसे में तो ये कार्डिनल, ये जो बेसिक रूल है कि आप इनोसेंस पहले मानते हो, तो इनोसेंट अगर आप मानते हो तो जेल में क्यों डाला आपने उनको? तो ये चीज़ यहाँ पर फेल हो जाती है। कुल मिलाकर के बेल जो है वो मिल नहीं रही है, ओके, जेल में लगातार रखा जा रहा है। तो इस तरीके से इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज के पास में और तो कोई तरीका बचता नहीं है, केवल मैकेनिकल अप्रोच बचती है। वो क्या बचती है कि अगर पता पड़ गया किसी का, किसी पे डाउट है, उठाया जेल में डाल दिया, तो बोला ठीक बात नहीं है। जबकि हमारे, अ, जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है सीआरपीसी, उसके सेक्शन 41 और सेक्शन 41A, इन दोनों में मॉडिफिकेशन किया हुआ है, प्रोविज़न डाला हुआ है कि पनिश अगर किसी को 7 साल या उससे कम की सज़ा मिल रही है ना, तो उस बंदे को आप कम से कम कोशिश करो कि आप उसको जेल में डालो। हाँ, 7 साल से ज़्यादा की अगर सज़ा है तो आप फिर बाद में जेल कर लो। पर वही चीज़ है कि क्या पुलिस के पास में इतना कुछ, हमारे पास में इतनी एडवांसमेंट है कि बिना अरेस्ट किए वो इन्वेस्टिगेशन कर लें, बस वही चीज़ है।
इन्वेस्टिगेशन करने के लिए सबसे पहला कदम ही यही कंसिडर किया जाता है कि उठाओ और जेल में डालो। फिर वो जेल में कई दिनों तक पड़े रहते हैं। हमारे यहाँ पे ऑलरेडी कोर्ट्स में इतना ज़्यादा बर्डन है कि टाइम लग जाता है। कई बार तो कस्टडियल वायलेंस का भी आता है कि भाई जेल में जो इनमेट्स हैं उनको टॉर्चर किया जाता है, ठीक है, और लोअर कोर्ट पे बर्डन भी लगातार रहता है क्योंकि अरेस्ट करने के बाद में सुनवाइयाँ चलती रहती है बार बार। तो कुल मिलाकर के हम बार बार देख चुके हैं कि बेल ओवर जेल के कॉन्सेप्ट पे करना चाहिए हमें कि जेल की बजाय अगर बेल को आप ज़्यादा रिलाई करोगे तो ठीक रहेगा। पर वही चीज़ है कि यहाँ पर अगर हम आज के टाइम पे जितनी पेंडिंग बेल की रिक्वेस्ट है उनको देखें तो बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, फिर चाहे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, ठीक है, हर जगह पे हाल है ख़राब। पुलिस के पास में और तो कोई अप्रोच है नहीं इन्वेस्टिगेशन के लिए, सबसे पहला काम है अरेस्ट कर लो। जबकि सुप्रीम कोर्ट का रिसेंटली जुलाई 2022 का ही आप देखो एक वर्डिक्ट है जिसमें सत्येंद्र कुमार एंटिल वर्सेस सीबीआई, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कहा कि सीआरपीसी के सेक्शन 41 एंड 41 ए को आप प्रॉपर मैनर में फॉलो करो, जिसका मतलब क्या हो गया कि आप बेल ओवर जेल पे रिलाई करो, जेल में मत डालो लोगों को उठा करके। अगर सात साल से कम की सज़ा है किसी भी ऑफेंस के लिए तो आप उसमें ये कोशिश करो कि उसको बंदे को तो जेल से फ्री रखो, ठीक है, बेल पे रखो, और टाइम टाइम पे जब जब भी आपको सुनवाई करनी हो तब वो बंदा आ जाए, उसके ऊपर आप पकड़ बना करके रखो, ठीक है। इससे क्या हो रहा है कि जेलें ओवर क्राउडेड हो रही हैं, ओवर क्राउड होने की वजह से भी फिर बाद में प्रॉब्लम आती है जो वहाँ पर इनमेट्स हैं उनको। वैसे इससे रिलेटेड जो कंटेंट है वो हमने ऑलरेडी एक्सप्लेन पेज पे डिस्कस किया था जब ये वर्डिक्ट आया था सुप्रीम कोर्ट का, ठीक है, तो आप ज़रूर देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं शेयर कर दूंगा। तेरह जुलाई का वो डिस्कशन है अपना, ठीक है ना, तो उसमें यही बोला गया था जो हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, मोटी मोटी बातें, ठीक है। पर वही चीज़ है कि क्या इनको माना जा रहा है। दूसरी चीज़ ये है कि अक्यूज्ड जो आरोपी है उसके भी तो कुछ अधिकार होते हैं भाई, ह्यूमन तो है वो, है ना। अब अभी आरोपी है, दोष तो अभी साबित नहीं हुआ, कन्विक्शन हुआ नहीं है, तो दोषी भी नहीं बोल सकते, तो आप कैसे पनिश कर सकते हो। तो वो जो हमने एक्सप्लेन पेज डिस्कस किया था ना, उसमें सीधा ये बताया हुआ था कि यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड ऐसे कंट्रीज़ हैं और बहुत से ऐसे वर्ल्ड में कंट्रीज़ हैं जहां पर bail act अवेलेबल है। That means जो आप जमानत होती है, जमानत के लिए कानून अवेलेबल है। हमारे यहाँ पर डिस्क्रिशन चलता है। डिस्क्रिशन का मतलब जज को डिसाइड करना है, जज केस टू केस देखेगा और उस हिसाब से डिसाइड करेगा। बट यहाँ पर भी इशू आता है जो हम आगे देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने जुलाई में तो क्या बात बोल दी और पंद्रह दिन के अंदर अंदर ही पलटी मार गया सुप्रीम कोर्ट। क्या पलटी मारा वो हम देखेंगे। इवन हमारे लॉ कमीशन की जो टू सिक्सटी एट्थ रिपोर्ट आई है उसने भी ये बात कही है कि बोला हमारे यहाँ पर bail act अवेलेबल नहीं है, ये अवेलेबल होना चाहिए, जिसके बेसिस पे किसी को अगर बेल आप देना चाहो तो उस एक्ट के बेसिस पे देनी पॉसिबल हो सके। क्योंकि आज इंडियन पीनल कोड की बात करो, स्पेशल एक्ट्स की बात करो, सीआरपीसी की बात कर लो, इन एक्ट्स में कहीं पर भी बेल के बारे में प्रोविज़न है तो उसको इंटरप्रीट करने में कहीं ना कहीं कोताही बरती जाती है कोर्ट्स के द्वारा। तो क्यों ना हम एक एक्सप्लिसिट कंडीशन बना दें, अलग से ही कानून ला दें बेल के लिए, तो बोलो वो आसान रहेगा। एग्जैक्टली यही चीज़ सुप्रीम कोर्ट ने Satyendra Kumar Antil versus CBI case में अपनी तरफ से ओपन अप किया है कि ये चीज़ हो सकती है, जिससे कि जो अक्यूज्ड है, आरोपी है, उसके भी तो जो प्रॉब्लम्स हैं, जो इश्यूज हैं, उनको सॉर्ट आउट कर सको। एक इफेक्टिव रिड्रेसल मैकेनिज्म हम तैयार कर पाएंगे विक्टिम के लिए भी, और दूसरी तरफ अक्यूज्ड है तो जब तक उसका कहते हैं ना कि एक्यूजेशन कंप्लीट कन्विक्ट नहीं होता तब तक तो कम से कम उसको प्रोटेक्शन मिले। ओके, पर वही चीज़ है कि हमारे यहाँ पर जब तक कोई प्रॉपर कानून अवेलेबल नहीं होता है ना, तो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए हुए डिसीजंस को भी कई बार लोअर कोर्ट्स हैं वो लापरवाही में इग्नोर कर जाते हैं। ठीक है, जैसे आप यहाँ पे देखो कि कई बार ऐसा लगता है कि लोअर कोर्ट्स जो हैं वो जजमेंट के लिए जो स्पिरिट चाहिए होती है, मतलब जो आप कन्वेंशन देखो, जो हायर कोर्ट्स के वर्डिक्ट्स हैं, हायर कोर्ट्स ने क्या सोच करके क्या बात कही, उन चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। ठीक है, तो बोला लोअर, अब हमें पता है कि अरेस्ट करने के बाद में 24 घंटे के अंदर अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है किसी भी क्रिमिनल को, और वो 24 घंटे के बाद में क्रिमिनल को जेल में रखना है कि नहीं रखना वो डिसाइड करता है मजिस्ट्रेट। अब जज अगर वहाँ पर यही नहीं डिसाइड कर पा रहा है कि हाँ जी किस चीज़ में तो हमें जेल में डालना है किस में नहीं, तो वो भी फिर बाद में ज़्यादा दिमाग ना लगाने के बजाय क्या कह देते हैं, ठीक है इसको ले जाओ जेल में डाल दो। तो इस तरीके से वो फॉर ग्रांटेड लेने वाली आदत रह जाती है। तो बोले ये चीज़ ठीक नहीं है। ये तो हो गई देखो आज के पंद्रह दिन पहले की बात। अब पंद्रह दिन बाद में क्या होती है कि नया केस आता है सुप्रीम कोर्ट में, विजय मंडल Vijay Madan Lal Chaudhary versus Union of India. ये केस है पीएमएलए से related, prevention of money laundering act से रिलेटेड। इसमें क्या बोल दिया, बोला बेल के लिए जो आर्बिट्रेरी कंडीशन है कि जज जो है वो अपने हिसाब से केस टू केस डिसाइड करेगा कि बेल देनी है कि नहीं, जो कि prevention of money laundering act के सेक्शन 45 के अंडर में दी हुई बात है। तो कुल मिलाकर के आप यहाँ पर इनोवेशन सॉरी इनोसेंस की जो प्रिजम्पशन थी कि हाँ जी निर्दोषी होते हैं लोग शुरुआत में, जब तक उनका दोष साबित नहीं होता है तब तक निर्दोषी मान कर के चलो, तो आप एक चीज़ बताओ कि यहाँ पर फिर डिस्क्रिशन क्यों ला दी, जबकि पंद्रह दिन पहले ही आपने सत्येंद्र कुमार एंतिल केस में क्या बोला सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई हमारे यहाँ पर जो है बेल ओवर जेल की सिस्टम पे चलना चाहिए, और वहीं पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपने क्या कह दिया, prevention of money laundering money laundering act के अंडर में कि भाई किसी के अगेंस्ट में अगर केस चल रहा है, किसी को जेल में डाला जा रहा है, तो आर्बिट्रेरी कंडीशन पे वहाँ पर जज डिसाइड कर लेगा कि हाँ जी इसको जेल में डालना है कि नहीं। तो कुल मिलाकर के बोले ये कन्फ्यूजन पैदा करने वाली बात हो गई। तो राइटर इसी चीज़ के लिए यहाँ पर हाईलाइट कर रही हैं कि इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को हम कोर्ट से आइसोलेट नहीं कर सकते। कारण कि ये चीज़ हमने देख ली कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में पुलिस, कोर्ट और जेल तीनों इंटीग्रेटेड मैनर में काम करते हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर के कोर्ट ने जो बात कही उसका इम्पैक्ट सीधा इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज पर जाएगा और वो फिर बाद में अपने मैकेनिकल कॉन्सेप्ट पे आ जाएंगे, उठाओ जेल में डालो, बाद में देखेंगे कि बंदे ने गड़बड़ की थी कि नहीं, अगर की थी तो कंटिन्यू सजा और नहीं की तो दो चार साल तो जेल में काटना है ही। ये हाल है हमारे यहाँ पे, ठीक है। तो कुल मिलाकर के जो एम्बिगुअस अप्रोच है ना कोर्ट की, वो ठीक करनी ज़रूरी है, क्योंकि ट्रायल से पहले अगर आप जेल में डालोगे, बेल नहीं दोगे, तो फिर बाद में देखो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन भी कहीं ना कहीं हो जाता है, क्योंकि कई ऐसे होते हैं कैदी जिनको जेल में डाल दिया गया और उनका जो दोष है वो ही साबित नहीं हो पाता, तब तक पता पड़ता है कि उनके तीन चार साल तो बीत चुके हैं जेल में ही। तो ऐसी परिस्थितियों में उनका एक बहुत ही प्रेशियस वक्त, समय जेल में निकल जाता है। तो क्या किया जाए इसके लिए? तो इन कन्फ्यूज़न को ठीक करने के लिए सबसे पहले तो bail act लाने की ज़रूरत है। दूसरा, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल पे काम करने की ज़रूरत है। मतलब कि भाई जब आपके पास एक तो bail act अवेलेबल है, दूसरा नेचुरल जस्टिस का मतलब ये होता है कि केस में आप ये देखो कि कितनी ग्रेविटी है, सही में बहुत ज़्यादा हीनियस क्राइम है, मत छोड़ो, आप उसको जेल में डालो कि डर लगे कि वाकई में ये बंदा अगर बाहर रहेगा समाज में तो और प्रॉब्लम कर सकता है। जबकि बंदा एक हैबिचुअल ऑफेंडर है ही नहीं, कंटिन्यू कर ही नहीं रहा है, बैक टू बैक कोई केसेस है ही नहीं उसके खिलाफ में, ना उसका कोई क्रिमिनल बैकग्राउंड है, तो इस केस में आप उनको पनिश करो या फिर बिना कन्विक्शन के पनिश करो, जेल में डालो, तो बोलो ठीक नहीं है। तो ऐसे में नेचुरल जस्टिस का प्रिंसिपल फॉलो करने की ज़रूरत है। पुलिस ऑफिसर्स हैं, उनको देखो ऑब्जेक्टिव रहने की ज़रूरत है। कहने का मतलब केस टू केस ये देखें, फैक्चुअल डिटेल्स को चेक करें और फिर उस हिसाब से देखें, ये ना देखें पूरी डिटेल में जाकर के खुद जज ना बने। कुल मिलाकर के बात ही आ रही है, ठीक है। और ये जो रूटीन है अरेस्ट करने का, इसको थोड़ा सा रिड्यूस करने की ज़रूरत है, ठीक है। अरेस्ट करने से पहले ये देखने की ज़रूरत है कि बंदा कौन है, कौन इस पर डिपेंड, क्योंकि बहुत से लोग तो ऐसे होते हैं जिनके ऊपर आरोप लगा दिया जाता है, जेल में डाल दिया जाता है और उनके घर वाले परेशान होते रहते हैं बाहर, क्योंकि वो अकेला सोल ब्रेड ब्रेड अर्नर रहता है अपनी फैमिली का, तो वो और क्राइसिस है। तो ऐसी परिस्थितियों में हमें एक bail act की ज़रूरत है और ये कुछ रिफॉर्म्स और आने चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है power a reality check. Article को लिखा है अभिषेक आनंद, नवनीरज शर्मा एंड अरविंद सुब्रमण्यन जी के द्वारा। इनका ये कहना है कि अभी देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा रीवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम जो है वो चलाई जा रही है, जिसमें क्या क्या किया जा रहा है, जो डिस्कॉम कंपनीज है जो बर्बाद हुई हुई बैठी है तो उनको कैसे भी करके निकाला जाए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट तो देखो अपनी तरफ से Power Sector के चैलेंजेस को टैकल करने के लिए काम कर रही है, पर सवाल यह है कि क्या वाकई में स्टेट गवर्नमेंट्स भी इस चीज़ को लेकर के सीरियस हैं? तो इसका आंसर जहाँ तक लिखता है नो, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा बहुत ज़्यादा लापरवाहियाँ की जा रही हैं और इसी को लेकर के अभी मुद्दा भी चल रहा है फ्रीबीज़ का। ओके, आप देखो पंजाब और राजस्थान, राइटर्स के द्वारा ये बताया जा रहा है कि पंजाब और राजस्थान ऐसे दो स्टेट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा घाटे में चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा कर्जा इन पे चल रहा है, मतलब जो इनकी रिसिप्ट है उससे ज़्यादा एक्सपेंडिचर है, जितनी इनकम है उससे ज़्यादा खर्चा है। जबकि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने जो लेवल शो किया था उसको दोनों ब्रीच कर रहे हैं। और इन दोनों स्टेट्स के अलावा बाकी बचे हुए जो स्टेट्स हैं उनकी अगर हम बात करें तो दोनों में से कोई या तो दोनों टारगेट अचीव कर रखे हैं, कहने का मतलब ना तो डेफिसिट फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा जो रिकमेंडेड लेवल है उससे ज़्यादा डेफिसिट नहीं जाने दे रहे और कर्जा भी ज़्यादा नहीं है, या फिर दोनों में से कोई एक टारगेट अचीव कर रखा है, अगर फिस्कल डेफिसिट ज़्यादा है तो कर्जा ज़्यादा नहीं ले रखा। कुल मिलाकर के बात क्या आ रही है कि पंजाब और राजस्थान के अलावा बाकी स्टेट्स ने दोनों इंडिकेटर्स को या दोनों में से किसी एक इंडिकेटर को मैनेज कर रखा है according to fifteen finance commission's recommendation. अब देखो बात ऐसी है कि हम चाहते हैं कि हम एक डेवलप्ड कंट्री बने, जैसे कि हमारा टारगेट कल फिक्स किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कि दो हज़ार सैंतालीस तक हमें डेवलप्ड कंट्री के तौर पे इमर्ज होकर के निकलना है, विकसित भारत बनना है। तो उसके लिए देखो हम हमारी तरफ से क्वालिटी और quantity wise electricity supply ensure करने की पूरी कोशिशें कर रहे हैं, बहुत सारे स्कीम चल रही हैं, बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं। तो इस केस में गवर्नमेंट को इस चीज़ के लिए क्रेडिट देना हमें चाहिए। क्यों? क्योंकि ये हमारा टारगेट है, क्योंकि पावर एक्सेसिबिलिटी जब तक नहीं होगी तब तक आप डेवलपमेंट की तरफ आगे बढ़ो, थोड़ा सा कम चांस लगता है, थोड़ा सा क्या बिल्कुल पॉसिबल नहीं होता। पर पावर सप्लाई करने के लिए जो Power Sector में काम करने वाली एजेंसीज हैं उनका अगर हाल देखें, फाइनेंशियल हेल्थ देखें, वो बिगड़ा हुआ है, जो कि वाकई में बहुत बड़ा कैटास्ट्रॉफ है, बर्बादी की तरफ ले जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो राइटर्स बोल रहे हैं कि एक बार हम दो हज़ार बीस इक्कीस के फिस्कल ईयर की बात करते हैं, उसमें डिस्कॉम्स का कंबाइंड लॉस लगभग 2.1 लाख करोड़ आ रहा है, जिसमें आप सब्सिडीज और ग्रांट्स को एक्सक्लूड कर दो, अगर वो इंक्लूड कर दोगे तो लगभग 3 लाख करोड़ रुपए तक का घाटा आपको मिलेगा। जबकि आप देखो उदय स्कीम ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो रही थी, उस स्कीम के तहत भी स्टेट गवर्नमेंट्स को ये अल्टीमेटम या फिर एक तरीके सजेशन दिया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कि आप जो है वो बॉन्ड इश्यू करके पैसा उठाओ मार्केट से और अपने इन डिस्कॉम्स को बाहर निकालो कर्जे से। डिस्कॉम कर्जे से बाहर निकलेंगे, घाटे से बाहर निकलेंगे, तो जो जनरेशन कंपनीज है उनको पेमेंट जाएगा तो वो भी क्राइसिस से बाहर निकल पाएंगी। पर सवाल ये है कि क्या स्टेट गवर्नमेंट्स ऐसा प्रॉपरली कर पा रही हैं? वैसे इस आर्टिकल में स्टार्ट्स बहुत ज़्यादा है, बहुत सारा डेटा है, मुझे नहीं लगता वो डेटा हमारे इतना ज़्यादा काम आने वाला। हमें थीम समझनी है कि एक्चुअल में ये बोलना क्या चाह रहा है, क्योंकि एडिशनल पहले हम बहुत बार इस इशू को डिस्कस कर चुके हैं, एक दो पॉइंट ऐड ही होंगे यहाँ पे, ज़्यादा कुछ डिटेल नहीं जाने की ज़रूरत है क्योंकि ये जानते हो आप ऑलरेडी। देखो स्टेट गवर्नमेंट जो है वो अभी भी देखी जाए तो जीडीपी का, स्टेट की जीडीपी का लगभग डेढ़ परसेंट तक वो नुकसान में है, नुकसान में चल रही है। तो ये तो केवल एक सेक्टर है, गवर्नमेंट के तो बहुत सारे सेक्टर्स हैं। ऐसा तो मिला करके अगर आप पाँच सात आठ परसेंट तक अगर जीडीपी के लॉस में चले गए तो कितने लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान हो जाता है, आप खुद देख सकते हो। कुल मिलाकर के बात यह है कि ये तो क्या है, 2010 से लेकर के 2019 के बीच में कुछ ऐसी परिस्थिति आई थी जो फेवरेबल थी और थोड़ा सा नुकसान जो था वो कंट्रोल में आ पाया, नहीं तो बोला हालत होती ख़राब इन डिस्कॉम्स की। ठीक है, इसके पीछे कारण एक बताया जा रहा है कि गुजरात जैसे स्टेट में जब हमने अंडरस्टैंडिंग देखी, पूरा डिटेल सर्च आउट किया, तो पता पड़ता है कि वहाँ पर पॉन्जी स्कीम पर काम किया जाता है और पॉन्जी स्कीम की वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान वहाँ पर देखने को मिल रहा है। अभी तक हमने डिस्कॉम्स के बारे में देखा, कितने आर्टिकल्स डिस्कस किए, कहीं पर भी पॉन्जी स्कीम का नाम नहीं आया, पर यहाँ पर पॉन्जी स्कीम का नाम आ रहा है। कारण कि यहाँ पर हम बात करेंगे कि डिस्कॉम्स को या फिर Power Sector को एक स्टेट में या एक स्टेट में फाइनेंस देने के लिए कौन सी एजेंसीज काम कर रही है। भाई सीधी सी बात है, अगर कोई भी सेक्टर नुकसान में जाता है तो वो तो बोरो करेगा, बोरो करेगा तो कोई ना कोई तो क्रेडिटर होगा ना, कोई ना कोई तो उधार देने वाला होगा। तो वो उधार देने वाला कौन है? वो उधार देने वाली जो एजेंसी है ना, वो पॉन्जी स्कीम पे बेस्ड काम करती है और इसी वजह से बोला ये क्राइसिस जो है बहुत ज़्यादा आगे एग्जर्बेट होता हुआ दिखाई भी दे रहा है। इस पॉन्जी स्कीम में क्या होता है कि इन्वेस्टर्स को झांसा दिया जाता है कि आप पैसा लगाओ आज और फिर उसके बाद में आपका पैसा डबल ट्रिपल होकर के और आपको रिटर्न मिलेगा। तो कुल मिलाकर के कि पहले के जो इन्वेस्टर्स हैं, जैसे मान लो कि आज किसी ने स्कीम लॉन्च की, उस स्कीम में क्या करेंगे कि हाँ रे पैसे लगाओ आप तो आपको डब, डबल करके देगी सरकार, या सरकार तो क्या करेगी, मतलब जो इन्वेस्टर्स हैं उनको कैसे अट्रैक्ट किया जाता है, कैसे पैसा इन्वेस्ट कराया गया है इस पर्टिकुलर सेक्टर की अगर बात करें तो उसका तरीका ये है कि इन्वेस्टर्स को ये बोला जाता है कि आप पैसे लगाओ, आपके पैसे इतने दिनों में डबल होकर के आपको मिल जाएंगे। अब इन्वेस्टर क्या करेगा, अरे यार इतने कम पैसे में, इतने कम टाइम में डबल पैसा होकर के मिल रहा है तो चलो लगा देते हैं, तो वो पैसा लगा दिया। अब पैसा लगाने के बाद में डबल कैसे होगा जी? डबल होने के लिए तो कुछ ना कुछ लंबा समय लगता है। ठीक है, हम देखते हैं कि इन्वेस्टमेंट में एक छोटा सा बिजनेस भी लेके आदमी बैठता है तो डबल होने में कितना टाइम लगता है, बट शॉर्ट टर्म में बहुत बड़ा अमाउंट जो लगवा करके और फिर बाद में लोग डबल करवाने के पीछे पड़ जाते हैं। कई स्कीम्स आती रहती है ऐसी। तो ऐसे में इन्वेस्टर को क्या लगता है कि पैसा मिलेगा और जो इन्वेस्ट कराने के लिए फर्जीवाड़ा कर रहा है, फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी कर रहा है, उसको फ़ायदा हो जाता है। अब क्या करेगा वो बंदा कि नए इन्वेस्टर्स को पकड़ेगा। ठीक है, जैसे एक फेज में कुछ इन्वेस्टर्स के पैसे इन्वेस्ट करा दिए, अब सेकंड फेज में नए इन्वेस्टर्स को पकड़ेगा वो वो कंपनी चलाने वाले, वो कहेंगे कि भाई पॉन्जी स्कीम में इन्वेस्ट करो, एक का दो लो, एक का दो लो, इतने में दूसरे आकर के इन्वेस्ट कर देंगे। तो अब क्या होगा कि पहले फेज के जो लोग थे उनको तो देखो डबल करके पैसे दे दिए जाते हैं, क्योंकि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग भी तो जरूरी है ना, लोगों को दिखे कि यार मेरे पैसे डबल हुए थे, तो फिर उसको देख करके दस जने और ऐड करेंगे, क्योंकि हर कोई चाहता है कि फ्री फंड में अगर पैसे पड़े पड़े डबल हो रहे हैं तो घाटा क्या है अपने को। तो पहले फेज में तो उनका खुद का पैसा और दूसरे फेज वालों से लिया हुआ पैसा दोनों जोड़ करके और पहले फेज वालों को दे करके रवाना कर देते हैं। चलो जी, अब इन्वेस्टमेंट आता है इनके पास में ज़बरदस्त। अब फिर बाद में यहाँ पर अगर दस जनों ने फर्स्ट फेज में दस जनों ने इन्वेस्ट किया था, तो अब यहाँ पर सौ हज़ार जने भी इन्वेस्ट करेंगे और वो हज़ार जनों का पैसा लेकर के रवाना रफू चक्कर। कुल मिलाकर के लोगों के साथ धोखा होता है। पर सवाल यह है कि गवर्नमेंट सिस्टम में कौन कर सकता है ऐसा। यहाँ पर यह सिस्टम निकल के आ रहा है कि जो इन्वेस्टमेंट होता है डिस्कॉम्स में या Power Sector में, सीधा हम यहाँ पर आएंगे, देखो ये देखो यहाँ पर कि पॉन्जी स्कीम के थ्रू कौन यहाँ पर फाइनेंसिंग का सिस्टम कर रहा है। देखो आप सबसे पहली चीज़ तो ये देखो कि Power Sector को फाइनेंस करने के लिए दो इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे हैं। एक तो Power Sector मतलब पब्लिक सेक्टर बैंक्स तो करते ही हैं, इनके अलावा कोई इंस्टीट्यूशन वो है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन, एक है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन। ये दो एजेंसी काम कर रही हैं और ये दो एजेंसीज इनेबल कर रही हैं इस पॉन्जी स्कीम को, जिसमें लोगों से इन्वेस्ट कराए जाते हैं ये कह के कि पैसा आपको कम टाइम में बिना किसी रिस्क के आपको सही टाइम पर रिटर्न बढ़िया मिल जाएगा। तो इस केस में वो वो इन्वेस्टर्स हैं वो इन्वेस्ट कर देते हैं। पर आपको पता है ये कहाँ पर लाग लगा रहे हैं पैसा? पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन और रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन ये पैसा कहाँ लगा रहे हैं? ये Power Sector में लगा रहे हैं, जो कि बर्बादी में चला जा रहा है। तो कहाँ से रिटर्न होगा? इन्वेस्टर के साथ धोखा हुआ कि नहीं? तो मोर और लेस पॉन्जी स्कीम की तरीके के आइडिया पे काम किया कि नहीं इन्होंने, कि इन्वेस्टर को गलत झांसा दे करके बॉन्ड रिलीज किया, पैसा इन्वेस्ट कराया और अब वो पैसा रिटर्न करने में आ रहा है जोर। क्यों? पावर डिस्कॉम सेक्टर चल रहा है बर्बादी में, Power Sector चल रहा है बर्बादी में। तो बोला अभी तक तो हमने कुछ नहीं देखा है, बोला क्राइसिस तो आगे अभी देखने को मिलेगा जब ये पता पड़ेगा कि जो इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने पीएफसी और आरईसी को पैसा दिया था वो पैसा मांगने के लिए जब लाइन में लगेंगे, और उस टाइम पर ये इन्होंने जो इन्वेस्ट किया है वो तो बर्बाद हो ही चुका है और निकलने की बात जब आएगी तब पैसा और निकलने में जोर आएगा। तो कुल मिलाकर के बोला इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट या फिर कहें कि Power Sector में जो बर्बादी है वो अभी कुछ नहीं दिखी है, वो तो अब दिखेगी। बोलो 2014 से अभी तक की बात करें तो पीएफसी और आरईसी ने लगभग Power Sector को आप देखो आ, कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स गवर्नमेंट बैंकों से भी ज़्यादा लोन दिया है। कितना? छः लाख करोड़ रुपए तक का लोन। अब आप खुद देख लो, जो कि बढ़कर के 2017 में 7.6 लाख करोड़ तक हो चुका है। तो बोला आने वाले टाइम की वल्नरेबिलिटी, तो बोला Power Sector की असलियत तो ये निकालेंगे, जिन्होंने फंडिंग दी है अभी तक Power Sector को क्राइसिस से बाहर निकालने में, वो खुद ही गर्त में फंसे हुए हैं।
तो यहाँ पर हमें तीन रियलिटीज़ का पता पड़ता है। पहला तो कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम जो है डिस्कॉम्स की वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है, आउट ऑफ कंट्रोल है। दूसरी चीज़ ये है कि स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो सोच समझ करके काम करें, आर काम करें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट आरबीआई का जो एनालिसिस रिसेंटली रिलीज हुआ था, बोला उससे भी ग्रेवर सिचुएशन है अगर Power Sector की बात करो। तीसरी चीज़, वल्नरेबिलिटी अभी ख़त्म नहीं हुई है कि आप जानते हो उससे ही काम चल गया। अभी तो पीएफसी और आरईसी के जब पत्ते खुलेंगे ना, तब समझ में आएगा कि Power Sector कितना ज़्यादा क्राइसिस में है। तो कुल मिलाकर के ये तीन ट्रेंड्स जो हैं, बोले ये तो आप समझ लो। अब सवाल ये है कि क्या किया जाए जिससे कि इन प्रॉब्लम से हम निकल सकें। बोला हम नेक्स्ट आर्टिकल प्रिंट करके देंगे, उसमें आप पढ़ना, समझ गए। तो नया देख लो आप क्या हो रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट आर्टिकल है इन चॉपी वाटर्स। देखो श्रीलंकन गवर्नमेंट अल्टीमेटली दबाव में आकर के और जो चाइना का सर्विलियंस शिप है युआन वैंग फाइव, इसको अलाउ कर रहा है। इसके पीछे अगर देखें, और अलाउ कहाँ पे, हम सॉरी हम्बनटोटा पोर्ट पे, ठीक है, जो चाइना ने डेवलप किया है। तो इसके पहले ये इसमें हमारे लिए जो पॉइंट्स हैं उनमें देखो, एक तो कि चाइनीज़ वेसल जिसकी पास में इतनी ज़्यादा स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटीज है कि साढ़े सात सौ किलोमीटर तक का सर्विलियंस वो इजीली कर सकता है अपने आसपास के एरिया की बात करें तो। तो ऐसे में इसके पहले कोई भी इत-, इस तरीके का strategic Chinese vessel Indian waters में नहीं आया, इंडियन ओशन में अपनी ट्रैवल करने के लिए नहीं आया, क्योंकि इंडिया के बहुत सारे एरिया जो हैं वो सीधा इसकी कवरेज में आ जाते हैं, साढ़े सात सौ किलोमीटर की अगर बात करें तो। सेकंड पॉइंट ये निकल के आता है कि कोलंबो जो है वो लगातार इंडिया के सिक्योरिटी कंसर्न्स को इग्नोर कर रहा है। अब सवाल यह है कि एक तो चाइना के वेसल का आना और दूसरा इंडियन सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज़ होते हुए श्रीलंका के द्वारा अलाउ करना, इसके पीछे कारण क्या है? चाइना का प्रेशर। श्रीलंकन इकोनॉमी दबाव में है, श्रीलंकन इकोनॉमी बर्बाद हुई हुई है, और इस टाइम पर अगर चाइना को अगर नाराज़ करे तो पैसा कौन देगा? आईएमएफ और श्रीलंका, चाइना के अलावा श्रीलंका के पास में कोई दूसरा बड़ा ऑप्शन है नहीं। तीसरी चीज़, चाइना ने जिस तरीके से अपनी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वो दबाव बनाता है कि भैया पैसे दो, अगर हम हमारी बात नहीं मानोगे तो। तो ऐसे में घुटने टेकने पर मजबूर है। वैसे तो बोलने को तो हम्बनटोटा पोर्ट को पहले ही बता दिया था कि भाई एक बहुत बड़ा रिस्क लिया जा रहा है, पर एक तरीके से श्रीलंका ने अपनी सॉवरेनिटी कॉम्प्रोमाइज़ कर रखी है कुल मिलाकर के चाइना के सामने अगर हम कहें तो, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो चाइना ने जो फाइनेंशियल और स्ट्रेटेजिक मसल अप्लाई कर रखा है। अच्छा, इसको काउंटर करने के लिए इंडिया कुछ करे? सवाल का जवाब है नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे पास में इतना ज़्यादा फॉरेक्स नहीं है कि हम श्रीलंका जैसे कंट्रीज़ में जाकर के इन्वेस्ट करें, क्योंकि हमारे यहाँ पर भी क्राइसिस अभी बहुत सारे हैं। और चाइना जो है वो अपनी पकड़ ज़्यादा से ज़्यादा बनाने के लिए अपनी मनी एंड मस्कुलर पावर को बहुत ज़्यादा यूज़ करता है। पर वही चीज़ है कि हम क्या कर सकते हैं, तो सवाल इसका जवाब एक आता है, एक तो लाइक माइंडेड कंट्रीज़ जो हैं उनको हम साथ में लें।
उनको साथ में लेकर के और फिर बाद में एक लोबिंग क्रिएट की जाए, जिससे कि श्रीलंका को पहली चीज़ तो केवल चाइना पे डिपेंडेंसी हो उससे बाहर निकाला जाए, जिसमें क्वाड कंट्रीज एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि जापान तो देखो पहले से ही लैंड करता है, यूएसए इंटरेस्टेड रहता है, जापान, यूएस और इंडिया तीनों मिलकर के बहुत कुछ कर सकते हैं। और उस चीज़ के लिए अगर ऑस्ट्रेलिया को भी तैयार किया जाए तो ऑस्ट्रेलिया डेफिनेटली राजी होगा, क्योंकि इंडो पैसिफिक रीजन की अगर बात करें तो हमारे से ज़्यादा सेंट्रल लोकेशन ऑस्ट्रेलिया की निकल के आती है, राइट। हाँ वो बात ठीक है, थोड़ा साउथ की तरफ है, पर फिर भी बहुत हद तक चाइना एक चैलेंज के तौर पे इमर्ज होकर के आ रहा है। तो इंडियन ओशन में जो चाइना की पकड़ है तो उसको काउंटर करने में ऑस्ट्रेलिया भी पीछे नहीं जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये है कि लाइक माइंडेड कंट्रीज़ को साथ में लाने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़, आईएमएफ से जो लोन की रिक्वायरमेंट है श्रीलंका को, वो लोन सैंक्शन जल्दी से जल्दी हो, क्योंकि यूएस और जापान ये दो ऐसे कंट्रीज़ हैं जिनका अच्छा खासा रोल है आईएमएफ में, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में। तो वो लोन अगर मिल जाएगा तो श्रीलंका थोड़ा सा इस क्राइसिस से बाहर निकलने के लिए चाइना के अलावा दूसरे किसी ऑप्शन को एक्सप्लोर कर पाएगा। तो इस चीज़ पर हमें काम करने की ज़रूरत है। और एक ये रियलिटी हमें समझनी होगी कि ये युआन वैंग फाइव की जो विजिट है ये होकर के ये कि लास्ट रह जाएगी, तो ये लास्ट नहीं है भैया, ये नया चैप्टर शुरू हो गया है। अब पता नहीं कितनी विजिट करवाएगा चाइना। तो ऐसे में श्रीलंका को इस बुरी परिस्थिति से बाहर निकालना ही एक ऑप्शन है जिसमें वो चाइना पर डिपेंडेंसी अपनी रिड्यूस कर सके, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा मजबूर देश है इस टाइम पे श्रीलंका, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर आती है निकल के। डिस्कशन यहीं खत्म है। Thank you very much.